Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi. जैसे आपको पता है संडे है और संडे के दिन मेरा Weekly Current Affairs आता है, जहाँ पे मैं सारे एमसीक्यू आपके एक वीक के डिस्कस कर देता हूँ। तो आज जो डेट है वो th April से लेकर 14th April तक जो भी चीज़ें न्यूज़ में रही होंगी वो मैं सिंगल लेक्चर में कवर कर दूंगा। आप अगर प्रीवियस लेक्चर्स ही देखें, याद रखिए इसकी प्रॉपर प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप प्रीवियस लेक्चर्स भी देख सकते हैं जहाँ मैंने हर वीक की Current Affairs कवर की हुई है। तो अगर अभी इस वीक अगर आप Current Affairs नहीं पढ़ पाए हैं फॉर एग्जांपल, तो इस लेक्चर को आप देख लोगे तो आपका पूरा रिवीजन आपका Current Affairs से हो जाएगा। ओके, तो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले बता दूं, बड़े इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बड़ी मेहनत से क्वेश्चंस बनाए हुए हैं। सो एटलीस्ट आप वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा लेक्चर स्टार्ट करने से पहले। तो मैं सबको थोड़ा सा समय दे रहा हूँ कि आप जाइए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। ओके, इसमें हम इस लेक्चर को स्टार्ट कर सकते हैं और बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। एक बार आप इन क्वेश्चंस को पढ़ लीजिए और एग्जाम में आप सीधे चले जाइएगा, आपको बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिलेगा। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कौन-कौन से क्वेश्चंस आपके इस वीक के लिए इंपॉर्टेंट है। ओके, let's start. सबसे पहला क्वेश्चन आप देखिए, मैं लिखा fifth edition of which joint military exercise. Fifth edition है एक ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज का जो कि इंडिया और उज़्बेकिस्तान के बीच में हो रही है। That is between fifteenth April से लेकर twenty eighth April 2024 तक ये एक्सरसाइज चलेगी। और कहाँ चल रही है? तरमेज डिस्ट्रिक्ट उज़्बेकिस्तान में, मतलब उज़्बेकिस्तान में हो रही है। फोर्थ एडिशन इसका जरूर इंडिया में हुआ था, बट फिफ्थ एडिशन इसका यहाँ पर है। इस एक्सरसाइज का नाम क्या है? अब आप देख सकते हैं सूर्य किरण, वरुण, ऐसे करके नाम दिए हुए हैं। तो इंडिया उज़्बेकिस्तान की एक्सरसाइज आई थिंक आपको पता होना चाहिए। Yes, the correct answer option number A, that is Dustlik joint military exercise. और बाकी डिटेल्स तो क्वेश्चन में ही मेंशन है। ओके, तो आपसे पूछा सकता है, ये भी पूछ सकते हैं कि ये जो दस्तलिक ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है किन दो कंट्रीज के बीच में है, तो आंसर होगा इंडिया उज़्बेकिस्तान। या तो एक्सरसाइज कहाँ हो रही है, तो आंसर वुड बी उज़्बेकिस्तान। तो ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम में फ्रेम हो सकते हैं। चलिए सेकंड क्वेश्चन में आते हैं। What position did JNU, that is Jawaharlal Nehru University जो दिल्ली में है, okay, secured globally in the field of developmental studies according to QS World University Ranking. आपको पता होगा अभी वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग आई है 2024 में, जिसमें इंडिया की साइड से सबसे टॉप रैंक अगर किसी यूनिवर्सिटी ने हासिल की है तो वो जेएनयू है। तो मैंने पूछा है कौन सी रैंक जेएनयू की लगी है in developmental studies. Okay, options आपके सामने हैं, ठीक है। इसमें करेक्ट आंसर जो है that is B option, twenty eighth rank. तो जेएनयू की ट्वेंटी एथ रैंक लगी है और इंडिया के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो डेवलपमेंटल स्टडीज में सबसे ऊपर जो है वो यही यही है, that is JNU. तो याद रखिएगा that is at New Delhi में है ये जेएनयू यूनिवर्सिटी। ओके, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। Who became the Ireland youngest Prime Minister on 9th April 2024? 9th April 2024 में youngest Prime Minister बने हैं कहाँ के? That is Ireland के, ठीक है। और आयरलैंड की बात करूं तो आपको पता होना चाहिए यूरोप की ही कंट्री है। आप देख सकते हैं प्राइम मिनिस्टर मोदी के साथ में उनकी फोटो लगाई हुई है, ठीक है। At the age of 37 years he became the Prime Minister of Ireland. Correct answer है option number B, Simon Harris. याद रखिएगा मैं क्विक रिवीजन करा रहा हूं, मैंने ऑलरेडी ये सब चीज़ें पढ़ाई हुई हैं। अगर आप मेरे डेली लेक्चर्स फॉलो करते हैं, अभी आपका रिवीजन हो रहा होगा और कुछ नए क्वेश्चंस भी आएंगे। ओके, तो Simon Harris is the correct answer. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number fourth.
Who was honoured with 2024 John L Jack Swigert JR award for space exploration? तो स्पेस एक्सप्लोरेशन के लिए अवार्ड दिया गया है, यूएसए में ये अवार्ड दिया गया है। देखिए ये क्वेश्चन आने के चांसेस थोड़े से ज़्यादा हैं। ये अवार्ड मिला है चंद्रयान 3 के लिए, और चंद्रयान 3 के लिए किसको मिलेगा? ऑफकोर्स इसरो चंद्रयान 3 मिशन टीम को मिला है। याद रखिएगा चंद्रयान 3 मिशन के लिए इसरो की टीम को ये अवार्ड दिया गया है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चांसेस इसके हैं कि एग्जाम में आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाएगा। ओके चलिए, और ये 8 अप्रैल को ही दिया गया है, तो that is very important. Okay चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है वर्ल्ड होम्योपैथी डे। आपने सुना होगा वर्ल्ड होम्योपैथी डे हम कब सेलिब्रेट करते हैं? वो हम टेंथ अप्रैल को सेलिब्रेट करते हैं, 10 अप्रैल को वो सेलिब्रेट करते हैं। अब उसके फादर कौन है, क्योंकि उन्हीं के नाम पे हम वर्ल्ड होम्योपैथी डे बनाते होंगे। ऑप्शन है आपके सामने। नाउ इट बिकम्स डिफिकल्ट कि आपको अब याद नहीं आ रहा होगा किसके फादर के नाम पे हम सेलिब्रेट करते हैं। मैं उनका नाम बताता हूँ, correct answer option number B, that is Samuel Hahnemann. याद रखिएगा ये उनकी इमेज में यहाँ पर दिखा देता हूँ। He is known as founder of homeopathy, याद रखिएगा। इसीलिए टेंथ अप्रैल को हम, याद रखिएगा, उनकी बर्थ एनिवर्सरी के दिन we celebrate world homeopathy day, जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। Where was homeopathy symposium, symposium organised by Central Council for Research in Homeopathy inaugurated? ठीक है, क्वेश्चन पूछा गया है कि होम्योपैथी डे अभी मैंने आपसे बताया टेंथ अप्रैल को सेलिब्रेट किया जाता है, तो उसी के लिए Central Council for Research in Homeopathy ने, याद रखिएगा, एक सिंपोजियम जो है होम्योपैथी का वो ऑर्गेनाइज किया था। तो कहाँ ऑर्गेनाइज किया था, ये क्वेश्चन है, ऑप्शंस आपके सामने हैं। ठीक है, इसका करेक्ट आंसर डायरेक्ट याद करो, correct answer option number A New Delhi में। कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया था, याद रखिए इनॉग्रेट कहाँ पे किया गया, दैट इज न्यू दिल्ली। और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो द्रौपदी मुर्मू जी हैं उन्होंने ही, याद रखना आपको, इनॉग्रेट किया था ये 2 दिन का होम्योपैथी सिंपोजियम, याद रखिए जो न्यू दिल्ली में हुआ ऑन वर्ल्ड होम्योपैथी डे, तो देश के प्रेसिडेंट ने किया है। तो क्वेश्चन चांसेस थोड़े से हैं कि आपसे पूछ लें कहाँ पर हुआ था। ओके चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में सेवन्थ में आते हैं। Who became the first ever, याद रखिएगा फर्स्ट एवर इंडियन, फिर से रिपीट कर रहा हूं, who became the first ever Indian to win a main draw match at the Monte Carlo Masters. Okay, तो कौन बने हैं, टेनिस का ये गेम था, ठीक है, उनकी इमेज मैंने यहाँ बना रखी है। तो ये ऑल इंडिया रेडियो में भी कवर किया गया था, हिंदू के न्यूज़पेपर में भी कवर किया गया था। और उनका करेक्ट आंसर है option number C Sumit Nagal. याद रखिएगा सुमित नागल जो है वो इंडिया की तरफ से फर्स्ट टाइम, याद रखिएगा, टेनिस प्लेयर बने सुमित नागल, है ना, जिन्होंने फर्स्ट एवर इंडियन बने to win main draw match at Monte Carlo Masters, और 8 अप्रैल को ये इवेंट उन्होंने अचीव किया। तो ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में आ गया, तो आपको याद रखना है। टेनिस खेलते हो तो ये सब चीज़ें टर्मिनोलॉजी समझ में आ जाओगे, टेनिस नहीं खेलते हो तो जस्ट रिमेंबर किसको मिला है, सफिशिएंट है, क्योंकि देखो Current Affairs आपको सिर्फ आपका एक सब्जेक्ट की तरह काउंट होता है, इसको आपको लाइट नोट पे चीज़ें पढ़नी है, ठीक है। अब आपको टेनिस टूर्नामेंट समझने में नहीं बैठ जाना है कि अब टेनिस टूर्नामेंट कैसे होता है वो सब आप सीखो और लेक्चर्स को लंबा करो, आप सिर्फ फैक्चुअल चीज़ें याद करो जो डायरेक्ट क्वेश्चन आएंगी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 8 में आते हैं, बिगिनिंग ऑफ विक्रम संवत, याद रखिए विक्रम, बिगिनिंग ऑफ विक्रम संवत 2081, है ना, which event marks the beginning of Vikram Samvat 2081? This is interesting question. Hindu calendar में आपको पहले आपको ऑप्शन दे देता हूँ, फिर आप आंसर बताइए। ये सारे ऑप्शंस दिए गए हैं, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर आपको याद होना चाहिए, नहीं पता तो बता देता हूँ। 9th April को ही आपने आई थिंक आप लोगों को विश भी किया होगा लोगों ने। करेक्ट आंसर है चैत्र शुक्ल, याद रखिए Chaitra Shukla is the correct answer, option number C is the correct answer. इसके बारे में आपको बता देता हूँ, बिगनिंग ऑफ विक्रम संवत 2081 जो है, ठीक है, तो Chaitra Shukla mark the new year, याद रखिएगा, it marks the new year day according to Hindu calendar in the parts of North India. North India के अकॉर्डिंग याद रखिएगा हिंदू कैलेंडर में फर्स्ट न्यू ईयर डे जो है वो ये होता है 9th April से, अ, 9th April वो डे था, तो बहुत लोगों ने सेलिब्रेट भी किया होगा। It falls on the first day of the Chaitra month which is the first month of the Hindu calendar. Okay, तो इसीलिए 9th, अ, सब लोग विश भी करते हैं एक दूसरे को। जो हिंदू लोग हैं उनको इस चीज़ के बारे में पता भी होगा, नहीं पता है तो मैं आपको बता देता हूँ एग्जाम पर्सपेक्टिव से याद रखिए चैत्र शुक्ल आपको बस याद रखना है एग्जाम के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। Where is the world's largest power plant being developed by Adani Green Energy Limited? कहाँ ये बन रहा है, ठीक है, वर्ल्ड का लार्जेस्ट, इवन बताओ पेरिस को 5 टाइम्स मल्टीप्लाई कर दो ना, उतना बड़ा ये बनाया जा रहा है, वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट है और ये बनाया जा रहा है, अदानी बना रहे हैं इनको, और इसको बनाया कहाँ जा रहा है? ऑप्शन नंबर ए कावड़ गुजरात में, याद रखिए कावड़ा गुजरात में ये स्टैब्लिश हो रहा है। मैंने अभी आपको बताया it is 5 times the size of Peri, Paris and almost as large as Mumbai. तो आप देख सकते हैं इतना बड़ा पावर, पावर प्लांट जो है वो स्टैब्लिश किया जा रहा है, ठीक है, जो ऑफकोर्स सोलर एनर्जी का है, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ नहीं लिखा हुआ है, मैं आपको तो देख लिखा है 30 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी प्लांट है, बट इतने बड़े स्पेस पे बनाया जा रहा है, that is very important. Okay, चलिए नेक्स्ट आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर टेंथ, टेंथ है when can tax payer file their income tax returns for assessment year 2024-2025 according to the Central Board of Direct Taxes. तो कब से आप आईटीआर अपना फाइल कर सकते हैं, क्वेश्चन ये है, आपको नहीं पता तो अभी न्यूज़ में भी था। 1 अप्रैल 2024 से अपना आईटीआर फाइल कर सकते हैं, तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। तो सीबीडीटी ने अलाउ किया tax payer to file income tax return for assessment year from 1 April 2024, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, वर्ल्ड हेल्थ डे 2024 की थीम क्या थी? आप सबको पता होगा वर्ल्ड हेल्थ डे हम 7 अप्रैल को सेलिब्रेट करते हैं, उसकी थीम क्या थी मैंने पूछा है इस बार की 2024 की थीम क्या थी, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आपको पता होना चाहिए। इसकी थीम थी my health my right. Easy question है, वर्ल्ड हेल्थ डे मैंने बता दिया 7 अप्रैल को सेलिब्रेट करते हो, my health my right was the theme. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। Where did the Indian Army conduct an anti tank guided missile training exercise? याद रखिएगा सीधा क्वेश्चन पूछा है, आर्मी ने कंडक्ट किया anti tank guided missile training exercise, कहां पे एक्सरसाइज कंडक्ट की गई? Now this is very factual question. Options दिए गए हैं, मैं बता दूं नॉर्थ ईस्ट में ही कवर किया गया है, तो हिमाचल उत्तराखंड कड़े आता है, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन भाई सिक्किम में है, ठीक है। तो ऑफकोर्स अच्छी बात है, ऐसी डिफिकल्ट पोजीशंस में करना that is good for army, capability हमारी दिखाता है कि हाई एल्टीट्यूड्स में भी हम ये कर सकते हैं और सिक्किम में ये ऑर्गेनाइज हुआ है। Okay, next question number 13, Which automaker became the first multinational company to export electric vehicles from India? तो मतलब पहली इलेक्ट्रिक व्हीकल, याद रखिए फिर से बोल रहा हूँ, पहली मल्टीनेशनल कंपनी बनी है इंडिया से, ठीक है, to export electric vehicles from India, मतलब इंडिया से भेजा गया है, तो मतलब याद रखिएगा मेड इन इंडिया से वो गया है, लेकिन एक फॉरेन कंपनी है, बता दूं फ्रांस की कंपनी है जिसने ये इलेक्ट्रिक व्हीकल भेजे हैं फ्रॉम इंडिया, और उसका नाम ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं। मैंने बता दिया फ्रांस की कंपनी है तो टाटा मोटर्स तो नहीं हो सकता। करेक्ट आंसर याद रखिएगा दैट इज सिट्रन, याद रखिएगा। तो सिट्रन जो है वो फ्रांस की, फ्रांस की कंपनी है, देखिए मैंने लिख भी रखा है, फ्रेंच ऑटोमेकर सिट्रन जो है becomes the first MNC to export EVs from India. तो याद रखिएगा मेड इन इंडिया हो गया इलेक्ट्रिक कार्स, और कहाँ भेजी गई, इंडोनेशिया भेजी गई हैं। That is why it is important. India में देखिए बहुत लोग अपनी फैक्ट्रीज लगा रहे हैं और यहाँ से आप एक्सपोर्ट कर रहे हैं, तो it's good for India. Okay next, अब आप सोचोगे इसे इंडियंस क्यों नहीं बना रहे, देखो टेक्नोलॉजी की भी जरूरत होती है, तो उनके पास टेक्नोलॉजी थी तो उन्होंने आके इंडिया में बनाया ये चीज़ और फिर इंडिया से एक्सपोर्ट की। ओके नेक्स्ट, विच जैसे आईफोन भी इंडिया में बनाया जा सकता है, बिल्कुल बन भी रहे हैं, आपको पता होगा, ठीक है। Next question, which country deployed the Sea Dome defence system against an aerial threat near Eilat, ठीक है। अब इलियट का है, मैं लोकेशन बताऊंगा आपको, पहले तो बताइए किस कंट्री ने डिप्लॉय किया है सी डोम। सी डोम आपने आयरन डोम भी सुना होगा, बिल्कुल इसको याद रखिएगा, इसको यूज़ किया है इसराइल ने। आप यहाँ पर देख सकते हैं इसराइल का मैप है, यहाँ पर आप इलियट देख रहे होंगे, यहाँ रेड सी है, यहाँ से इनको कुछ कोई मिसाइल भी फायर हुई थी जिसकी वजह से याद रखिएगा ये एक्चुअली होता क्या है मैं बताता हूँ। सी डोम है क्या, जिस तरह आयरन डोम था, सी डोम क्या आपका नेवल बेस है सी डो, आयरन डोम का। कहने का मतलब अगर आपको कोई पानी से अटैक करता है, मिसाइल से आपके ऊपर अटैक करता है, आपके स्टेट के ऊपर, कंट्री के ऊपर, तो ये तुरंत सायरन बज जाएगा और यहाँ से भी रिवर्स मिसाइल्स छूट जाएंगी और वो उसको काउंटर कर देंगी, ठीक है। तो ये बिल्कुल सी डोम जो है इट्स आयरन डोम का ही नेवल वर्जन है कि अगर आपको पानी से, सी डोम इधर नेवल वर्जन, मैंने बताया ना, आयरन डोम में क्या होता है, आयरन डोम भी इसराइल का ही है, अगर आपको कोई अटैक करता है तो आपका सिटी या कंट्री को प्रोटेक्ट करता है आयरन डोम। ऐसे ही याद रखिएगा सी डोम है but it's a naval version, तो पानी से भी कोई अटैक करेगा तो आपको बचा लिया जाएगा, आपके वहाँ पर मिसाइल नहीं आ पाएगी, ठीक है। वो पहली सायरन बजा के याद रखिएगा उस पर अटैक कर देगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन नंबर 15, वर्ल्ड पार्किंसन डे कब ऑब्जर्व किया जाता है? Now this is very factual question, again कब सेलिब्रेट किया था, ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं। इसका करेक्ट आंसर है that is option number B, 11th April को, याद रखिएगा 11th April को वर्ल्ड पार्किंसन डे जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है। Of course to raise the awareness about the Parkinson disease जो है उसी के अवेयरनेस के लिए इसको सेलिब्रेट किया जाता है on the birth anniversary of James Parkinson, ठीक है, जिन्होंने फर्स्ट टाइम इस डिसीज के सिम्टम्स जो हैं वो डिफाइन किए थे। ओके चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, when is India aiming to land an astronaut on the moon? मतलब अभी तक आपको याद होगा हम अपने रोवर भेज रहे थे, अब हम एस्ट्रोनॉट भेजने वाले हैं इन मून, ठीक है। तो कब तक भेजेंगे? इसरो चीफ जो हमारे एस सोमनाथ हैं उन्होंने रिवील किया है कि हमारा टारगेट कब तक है। तो देखिए अब इसरो का टारगेट अब एस्ट्रोनॉट भेजने का हो गया मून में, बहुत अच्छी बात है, इंडिया डेवलप हो रहा है। और एस सोमनाथ ने बताया कि हमारा टारगेट जो है वो है 2040 तक का। याद रखिए C is the correct answer, मैंने लिख भी रखा है, ISRO S Somanath announce that India aims to land an astronaut on the moon by 2040। So this become a very interesting कि हमारा टेक्नोलॉजी स्पेस इतना आगे जा रहा है। Okay, next, where did Asian wrestling championship 2024 take place? अभी चल रही है तो ये कहाँ पे हो रही है, ये मैंने क्वेश्चन पूछा है। इंडिया में हो रही है, ईरान में हो रही है, कुछ लोग ईरान मार्क कर देंगे but Iran is not the answer. Correct answer option में डी है, दैट इज किर्गिस्तान। याद रखिएगा किर्गिस्तान में बिश्केक जो है उसकी जो कैपिटल है वहाँ पे एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप 2024 हो भी रही है, ठीक है, जिसमें अभी आपने देखा होगा उदित करके पर्सन है उसने एक सिल्वर मेडल भी जीता है, ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। Next, who has been re-elected to the International Narcotics Control Board for the period of 2025-2030? मतलब थर्ड टाइम कंजिक्यूटिवली, कंजिक्यूटिवली वो याद रखिएगा, कंजिक्यूटिव, अ, री-इलेक्ट हुई हैं। कौन हुई हैं? इंडियन है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, जॉन स्मिथ तो नहीं हो सकता, इंडियन मैंने बोल दिया है, तो करेक्ट आंसर है जगजीत पवाडिया, याद रखिएगा, she is a women, okay, Jagjit Pavadia, okay. और ये इलेक्शन जो है वो न्यूयॉर्क में United Nation Economic and Social Council में हुआ, जहां पर, अ, पवाडिया जी को याद रखिएगा हाईएस्ट नंबर ऑफ वोट्स मिले, है ना, जिसमें 41 वोट्स मिले आउट ऑफ 53 वोट्स, तो वो वापस 5 ईयर के लिए मेंबर बन गए हैं। तो इंपॉर्टेंट हो जाता है इंडिया जब इस तरह इंडिया को वोटिंग मिलती है बड़े-बड़े ग्रुप्स में, okay. Next, which institution unveil a nano sensor for disease tackling? याद रखिएगा नैनो सेंसर रिवील किया है फॉर डिसीज को ट्रैक करने के लिए, किस इंस्टीट्यूशन ने ऐसा किया है? ऑफकोर्स आईआईटी होगा, तो देखिए मैंने चार ऑप्शंस आईआईटी के ही दे दिए हैं, बट इस बार थोड़ा सा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है क्योंकि आप जो मार्क करोगे वो आंसर नहीं है, ना आईआईटी बॉम्बे है, ना कानपुर है, ना दिल्ली है। करेक्ट आंसर है आईआईटी जोधपुर, याद रखिएगा करेक्ट आंसर क्या है, दैट इज आईआईटी जोधपुर, ओके। चलिए नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 28, recently who has, who has become the first Indian monk to be honoured with American president gold volunteer service award? किसको मिला है? ठीक है, जैन के मॉन्क है, ठीक है, तो बता दूं फर्स्ट इंडियन है जिनको अवार्ड मिला है, तो इंपॉर्टेंट हो जाता है आचार्य लोकेश मुनि जी, याद रखिए ये उनकी इमेज है, आकाश लोकेश मुनि जी जिनको ये अवार्ड दिया गया है। ओके, आपको याद रखना है उन्होंने अहिंसा विश्वास भारती के लिए उसके फाउंडर रहे हैं, वर्ल्ड पीस सेंटर के लिए फाउंडर रहे हैं, उनका ह्यूमैनिटी और जो पब्लिक गुड के लिए काम किया है उसके लिए ये अवार्ड उनको मिला है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, in which country PhonePe partner to promote UPI during a new year festival? So PhonePe ने पार्टनर किया किस कंट्री के साथ उनके न्यू ईयर फेस्टिवल में, याद रखिएगा टू प्रमोट यूपीआई। आपको पता है डिजिटल पेमेंट उस कंट्री का प्रमोट करना चाहता है फोन पे। भूटान के साथ Sri Lanka, Nepal, Bangladesh, of course neighbouring country ही होगी, पर बता दो उसका करेक्ट आंसर नेपाल। नेपाल के साथ पार्टनर किया फोन पे ने। ओके, कोलेबरेट, याद रखिए PhonePe collaborated with eSewa and H A N Pokhara to boost UPI adoption in Nepal's new year festival. तो वहां पर फोन पे पहुंच गया है। तो याद रखिए डिजिटल पेमेंट्स अब नेपाल में ही बढ़ाने की बात करें तो फोन पे वहां पर पार्टनरशिप किया है उसने। Okay, next, when is the international day of human space flight day celebrated? कब सेलिब्रेट करते हैं?
आपने नाम सुना होगा सोवियत यूनियन का, फर्स्ट टाइम स्पेस में पहुंचने वाले यूरी गैगरिन का नाम, जो कि 12th April 1961 में स्पेस में पहुंचते हैं। उसी दिन हम 12th April को international day of human space flight day मनाते हैं। That is correct answer is option number B, that is 12th April. किस स्पेस फ्लाइट से गए थे, मतलब उनका स्पेस क्राफ्ट कौन था, याद रखिएगा वॉस्टॉक वन। वॉस्टॉक वन जो है वो स्पेस फ्लाइट था जिससे वो फर्स्ट फर्स्ट पर्सन बन गए थे जो स्पेस पे पहुंचने वाले थे, सोवियत की तरफ से गए थे। ओके, और इस बार की थीम क्या है ये भी आप देख लो। इस बार की थीम जो है एंकरेजिंग साइंटिफिक क्यूरोसिटी, इस बार की थीम है एंकरेजिंग साइंटिफिक क्यूरोसिटी 2024 की। Who has been appointed as UK first women high commissioner to India? First time कोई वुमेन हाई कमिश्नर इंडिया में अपॉइंट हुई है, ये उनकी इमेज है, उनका नाम क्या है? ऑप्शंस यहाँ पर दिए गए हैं, मैं बता दूं करेक्ट आंसर जो है, correct answer option number A है, that is Lindy Cameron. याद रखिएगा Lindy Cameron is a correct answer. तो फर्स्ट वुमेन बनी है, that is why it is important, exam में ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। Okay, next, in response to the recent terrorist attack in Moscow, आपने सुना होगा मॉस्को में रिसेंट टेररिस्ट अटैक हुआ, which country did India, India ने क्या किया है, कन्वीन किया है, एक एनहांस किया है अपना काउंटर टेररिज्म ऑपरेशन। किस कंट्री के साथ इंडिया ने इस अटैक के बाद अपने ऑपरेशंस को उस कंट्री के साथ, याद रखिएगा which country did India convene with to enhance counter terrorism cooperation के लिए एनहांस किया है, किस कंट्री के साथ इंडिया ने कोलैबोरेट किया है इसमें because of this Moscow attack. Option है जापान के साथ, यूके, अफगानिस्तान, देखो अफगानिस्तान के साथ क्यों ही करेंगे, है ना, और मॉस्को है तो वहीं रशिया के आसपास कंट्री होगी, तो करेक्ट आंसर है कजाकिस्तान। तो कजाकिस्तान के साथ याद रखिएगा मॉस्को अटैक के बाद इंडिया ने कोलैबोरेट किया कजाकिस्तान, जिससे कि हमारा क्रॉस बॉर्डर टेररिस्ट एक्टिविटीज जो है उसको कंट्रोल की जा सके, उसके लिए स्ट्रैटेजीज बना सके, है ना, तो उसके लिए इंडिया ने कजाकिस्तान के साथ याद रखिए कोलैबोरेशन किया है। ओके, कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताइए कजाकिस्तान, कजाकिस्तान की कैपिटल क्या है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कजाकिस्तान की कैपिटल क्या है। Okay, next, which organisation is set to launch new edition of girl child empowerment mission? किस ऑर्गेनाइजेशन ने girl child empowerment mission launch किया है? Just in a line of Beti Bachao Beti Padhao scheme, ठीक है, उसी की तरह ये girl child empowerment mission launch किया है। ऑप्शन आपके सामने एनटीपीसी, भेल, सेल, ओएनजीसी। इसका करेक्ट आंसर है, मैं आपको डायग्राम दिखा देता हूँ, करेक्ट आंसर है that is NTPC. ठीक है, तो एनटीपीसी ने प्रोजेक्ट स्टार्ट किया जस्ट लाइक बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्कीम, उन्हीं की तरह उन्होंने भी ये इनिशिएटिव स्टार्ट किया है। Next, in which country a high level Ukraine peace summit will be held in June 2024? Ukraine और रशिया में आपको पता है वॉर चल रहा है, ठीक है, तो उसको अब टैकल करने के लिए किस कंट्री ने एक पीस का, याद रखिए high level peace summit organise करने की बात की है जून 2024 में। मैं आपको हिंट दे रहा हूं, इंडिया को भी इन्वाइट किया गया। ऑप्शन से अब आप करेक्ट आंसर मार्क करिए। ओके, इसका करेक्ट आंसर है स्विट्जरलैंड, याद रखिएगा करेक्ट आंसर ऑप्शन में डी है। स्विट्जरलैंड में, स्विट्जरलैंड ने इनवाइट किया है, देखते हैं अब ये पीस कॉन्फ्रेंस हो पाती है कि नहीं हो पाती है, याद रखिए पीस समिट हो पाती है कि नहीं, बट इंडिया को भी इनवाइट किया है स्विट्जरलैंड ने। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 27, recently who releases the report plastic overshoot day 2024? ये रिपोर्ट है प्लास्टिक ओवरशूट डे 2024 इस रिपोर्ट को कौन पब्लिश करता है, ठीक है, क्वेश्चन ये मैंने पूछा है। ऑप्शंस आपके सामने देखिए, एनवायरनमेंट का है तो आप सोच रहे होंगे यूएनईपी करता होगा, बट इसका correct answer option number C Earth Action. याद रखिएगा अर्थ एक्शन इसे पब्लिश करता है। अर्थ एक्शन क्या है? Earth Action Swiss by Switzerland की एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, इसका नाम है अर्थ एक्शन, जो इस रिपोर्ट को पब्लिश करता है, ठीक है। अब मैं आपको बता दूं कि डे होता क्या है, वर्ल्ड प्लास्टिक ओवरशूट डे होता क्या है। इट इज अ डे यानी कि when the amount of plastic waste, जो प्लास्टिक वेस्ट का अमाउंट है वो एक्सीड कर जाए the world's capacity to manage it, मतलब जो हमारी कैपेसिटी है वर्ल्ड की उसको मैनेज करने की, उससे ज़्यादा प्लास्टिक वेस्ट हो जाए तो ऑफकोर्स एनवायरमेंटल पोल्यूशन होगा, उसी को हम कहते हैं, याद रखिएगा, प्लास्टिक ओवरशूट डे। ओके, हर कंट्री का अलग अलग होता है, ठीक है, तो आपको याद रखना है। क्वेश्चन पूछा गया था इसकी रिपोर्ट कौन पब्लिश करता है, तो अर्थ एक्शन इसकी रिपोर्ट पब्लिश करता है। Okay, next, what percentage has ADB raised India GDP growth forecast for the current fiscal year 25, financial 25 2? मतलब एक्चुअली उन्होंने पहले जो एस्टिमेट किया था वो था 6.7% एडीबी ने, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने, बट अभी इंक्रीज कर दिया, तो कितना परसेंट इंक्रीज कर दिया ये मैंने पूछा है, कितना इंक्रीज कर दिया, अब कर दिया उन्होंने 7%। तो करेक्ट आंसर है option number B, that is 7%। Okay, तो ये क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में। Okay, next question number 29, according to W H O 2024 global hepatitis report आई है, इंडिया की रैंक ग्लोबल हेपेटाइटिस रिपोर्ट में हेपेटाइटिस बी और सी केसेस के अकॉर्डिंग ग्लोबली इंडिया की रैंक क्या है? देखिए मैं बता दूं, इंडिया की ग्लोबली रैंक जो है वो सेकंड है और चाइना रैंक 1 पर है। तो करेक्ट आंसर है that is option number D, second rank. और रैंक 1 पर कौन है? चाइना। तो हेपेटाइटिस सबसे ज़्यादा पेशेंट्स कहाँ हैं? चाइना में है। Okay, next question, question number 38, what is rank of India in cyber crime? World cyber crime index 2024 की इंडेक्स पब्लिश हुआ है, उसमें इंडिया की रैंक साइबर क्राइम में कहाँ आती है? ठीक है, साइबर क्राइम में सबसे रैंक 1 पे कौन आता है ये भी आप सोच रहे होंगे, वो भी मैं आपको बताऊंगा, बट इंडिया की रैंक कौन सी है? इंडिया की रैंक है करेक्ट आंसर ऑप्शन में A, that is 10th rank है साइबर क्राइम में, जबकि रैंक 1 पे जो है वो है रशिया, रैंक 2 पे यूक्रेन, रैंक 3 पे चाइना। और साइबर क्राइम इंडिया में बहुत होते हैं, इंडिया की रैंक है 10th, आपको याद रखना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, who secured her record of 12th national women single title in 51st National Carrom Championship 2024? तो कैरम चैंपियनशिप 51st हुई है, इसको जीता किसने? उसका 12th टाइटल है ये, ठीक है। उनकी इमेज में यहाँ पर दिखाई देता हूँ, शायद आप पहचान जाओ, नहीं भी पहचान रहे हो तो कोई बात नहीं। Correct answer Rashmi Kumari, option number A is the correct answer, that is Rashmi Kumari, ठीक है। और मेंस सिंगल में किसने जीता? उन्होंने जीता के श्रीनिवास, याद रखिएगा के श्रीनिवास ने मेंस सिंगल जीता है, उनका जबकि ये fourth national men's single title था और इनका 12th टाइटल था वुमेन का, ठीक है, रश्मि कुमारी जी का। Okay, next question number 32, recently who has won John Dicks Gardner Global Health Award 2024? ये अवार्ड किसको मिला है? ये क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा है। याद रखिए ये अवार्ड मिला है गगनदीप कांग को। याद रखिए गगनदीप कांग जो है उनको ये अवार्ड मिला है। ये डायरेक्टर हैं अभी एट प्रेजेंट मिलिंडा फाउंडेशन की, याद रखिएगा मिलिंडा गेट्स फाउंडेशन की, Bill and Melinda Gate Foundation के एट प्रेजेंट डायरेक्टर भी हैं। हेल्थ के लिए उन्होंने वर्क किया, जिसकी वजह से गार्डनर फाउंडेशन जो कनाडा बेस्ड है उसने ये अवार्ड इनको प्रोवाइड किया है। ओके, Next question 33, where the Eurasian otter are radio tagged for the first time in India. मैं आपको दिखा देता हूँ, इस स्पीशी की इमेज दिखा देता हूँ। रेडियो टैग किया गया है इसको, ठीक है, फर्स्ट टाइम। मैं बता सतपुड़ा टाइगर रिजर्व आपने सुना होगा, वहाँ पर इनको किया गया है, अ, रेडियो टैग। तो पूछा गया किस स्टेट में किया गया, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन में डी है, दैट इज मध्य प्रदेश। ओके, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं for the first time in India Eurasian otter was, याद रखिएगा, radio tagged in Satpura tiger reserve, जो कि मध्य प्रदेश में सिचुएटेड है, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि डायरेक्ट फैक्चुअल क्वेश्चंस आते हैं इस पर कि कहाँ किया गया है रेडियो टैग, कहाँ किया है, जिससे इनकी स्पीशीज़ है प्रोटेक्ट करने के लिए, याद रखिएगा इनको टैगिंग की जाती है, तो ये अभी मध्य प्रदेश में किया गया है। ओके, नेक्स्ट, अ, नेक्स्ट है दैट इज, uh, बेंडिक्सन, याद रखिए इसको एस ओ एन कर देना, स्पेलिंग गलत लिख दिया मैंने, ठीक है। बेंडिक्सन अभी recently became the new prime minister of which country, तो Bendixen became the prime minister of which country, option, ये ऑप्शंस दिए गए हैं और उनकी इमेज मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ। और करेक्ट आंसर, बड़ी ब्यूटीफुल कंट्री है, यूरोप पे अटलांटिक ओशन के ऊपर है, करेक्ट आंसर आइसलैंड है, that is option number B is the correct answer, Iceland आप देख सकते हैं। तो बेंडिक्सन जो है ही बिकेम द प्राइम मिनिस्टर, अभी रिसेंटली बने हैं prime minister of Iceland. Iceland की लोकेशन अगर आपको देखनी है तो ये मैप आप देख सकते हैं, ग्रीनलैंड के नीचे आप देखेंगे आइसलैंड आपको दिख जाएगा, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आप मुझे आइसलैंड की कैपिटल क्या है, not this become difficult, Iceland की कैपिटल बताना डिफिकल्ट है आई नो, बट आप सर्च करिए और मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताइए। Okay, next, recently which organisation launches Suvidha portal. Suvidha portal launch किया गया है। एक्चुअली सुविधा पोर्टल इसलिए लॉन्च किया गया, लेट अस सपोज आप कोई कैंडिडेट हैं या पॉलिटिकल पार्टी, आपको कोई जुलूस निकालना है, रैली निकालनी है, कोई छोटा मोटा ऑफिस ओपन करना है, ठीक है, परमिशंस लेनी है, तो उसके लिए सुविधा पोर्टल पे आप अप्लाई कर सकते हो और फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व के अकॉर्डिंग आपको परमिशंस भी ग्रांट हो जाएंगी। और इस पोर्टल को याद रखिएगा लॉन्च किया है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने। किसने लॉन्च किया है? ईसीआई ने, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने इस पोर्टल को लॉन्च किया है, सुविधा पोर्टल। ओके, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, याद रखिएगा Phanigiri Buddhist site, Phanigiri Buddhist site अभी न्यूज़ में है, तो मैंने पूछा है ये बुद्धिस्ट साइट कहाँ पर है। एक्चुअली इसलिए न्यूज़ में क्योंकि एक, अ, पॉट आप कह सकते हैं अभी रिसेंटली यहाँ पर मिला है, जिस पॉट के अंदर बहुत सारे सिक्के हैं, खुदाई करते वक्त ये चीज़ मिली है। तो मैंने पूछ लिया ये किस स्टेट में लोकेटेड है फणिगिरी बुद्धिस्ट साइट। ओके, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन में ए है, दैट इज तेलंगाना। याद रखिएगा, मैंने अभी बताया आपको कि, अ, अ, डिग करते हुए एक्सकेवेशन टीम को कुछ एक अर्थन पॉट मिला, उसमें कुछ सिक्के मिले हैं, जिसकी वजह से ये जगह जो है वो अभी न्यूज़ में आ गई है, that is located in Telangana. Okay, next, in April 2024 which country became the largest importer of Russian crude oil? Russian crude oil की सबसे बड़ी इंपोर्टर कौन बन गई है? एक्चुअली हम इंडिया थी अभी तक रशियन क्रूड ऑयल की सबसे बड़ी इंपोर्टर, बट इंडिया को ओवर थ्रू कर लिया है और ये कंट्री ने कर लिया, वो है चाइना ने। तो correct answer option number C, China ने ओवर थ्रू कर लिया इंडिया को। नाउ इट बिकम्स, याद रखिएगा, China and overtaken India and become the primary importer of Russian crude oil. Okay, next question, question number 38, which became the first private bank to open branch in Lakshadweep? Lakshadweep में पहली ब्रांच ओपन करने वाले, बता दूं मैं, कावरत्ती में ओपन किया गया है। किस प्राइवेट बैंक ने अपनी पहली ब्रांच ओपन किया? Now it becomes very interesting कि किस बैंक ने किया है। ऑप्शंस आपके सामने हैं और ये एक प्राइवेट बैंक, बता दूं, बहुत फेमस बैंक है, एच डी एफ सी।
जिसने अपनी, याद रखिएगा, पहली ब्रांच जो है प्राइवेट बैंक की ब्रांच जो है लक्षद्वीप पे पहली बार कोई प्राइवेट बैंक ने अपनी ब्रांच ओपन की है और वो है एच डी एफ सी, और वो उन्होंने कावरत्ती में की है, मैंने आपको बता दिया है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 39, एक बटरफ्लाई है जिसका नाम है नेप्टिस फिलियारा, याद रखिए फिलियारा, नेप्टिस फिलियारा, जो अभी रिसेंटली न्यूज़ में आई है और इसको डिस्कवर किया गया फर्स्ट टाइम इन इंडिया। कहाँ से? टेले वैली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में। याद रखिए टेले वैली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो न्यूज़ में भी आ गई है क्योंकि यहाँ पर डिस्कवर हुई है। ये क्वेश्चन यूपीएससी में आने के चांसेस मेरे को लग रहा है सबसे ज़्यादा है। ये जो मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ ऐसा क्वेश्चन यूपीएससी बहुत पूछता है। ओके, और डायरेक्ट स्टैटिक क्वेश्चन पूछेगा कहाँ पर लोकेटेड है। अब नहीं पता तो मार्क नहीं कर सकते, बट क्वेश्चन आएगा मुझे लग रहा है इस साल 2023 का जो पेपर, 2024 का जो प्रीलिम्स का पेपर होगा उसमें क्वेश्चन देखने को मिलेगा। इसका करेक्ट आंसर अरुणाचल प्रदेश है। इसका रीज़न भी मैं आपको दिखा देता हूँ एक्चुअली क्यों, देख सकते हैं आप न्यूज़पेपर की कटिंग है जहाँ पर ये चीज़ न्यूज़ में आई है। तो मेरा मानना है क्वेश्चन आपको एग्जाम में इस बार देखने को मिलेगा। ओके, चलिए next question forty eight, according to Hurun global unicorn index 2024, unicorn creation में इंडिया की ग्लोबली कौन सी रैंक है? ठीक है, रैंक 1 पे तो यूएसए है, रैंक 2 पे चाइना है और रैंक 3 पर है याद रखिएगा इंडिया। तो यूनिकॉर्न बनाने में याद रखिए इंडिया की रैंक 3 है। मैं आपको बताया मैंने रैंक 1 पर जो है वो यूएसए है विद 703 यूनिकॉर्न्स, सेकंड में चाइना है विद 340 यूनिकॉर्न्स और इंडिया है विद 67 यूनिकॉर्न्स। तो यूनिकॉर्न कंपनी की मैं बात करूं तो कमेंट बॉक्स में बताओ कोई भी कंपनी को यूनिकॉर्न कंपनी बनना है, ठीक है, तो कितने का उसका टर्नओवर होना चाहिए, ठीक है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कितने का टर्नओवर होना चाहिए जिससे वो यूनिकॉर्न कंपनी बन सकती है, ठीक है। और एक किसी यूनिकॉर्न कंपनी का एग्जाम्पल आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए किसी भी यूनिकॉर्न कंपनी का, ओके। और अगर हो सके तो एजुकेशन से रिलेटेड यूनिकॉर्न होगी, नहीं एजुकेशन, आप कोई भी यूनिकॉर्न कंपनी का कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं, ओके। चलिए next question number forty first, Which country provided Indian Army with the portable Igla S air defense system? आप यहाँ पर डिफेंस सिस्टम देख सकते हैं। इंडिया को डिफेंस सिस्टम कौन देगा? आप भी सोच सकते हैं इसराइल देगा, इसराइल ऑप्शन में ही नहीं है, तो कौन देगा? रशिया ही देगा, बिल्कुल रशिया ने ही इंडिया को प्रोवाइड किया एयर डिफेंस सिस्टम, याद रखिएगा। तो correct answer option number A Russia. तो पूछ सकते हैं ये आपसे Igla S air defence system India को किसने प्रोवाइड किया, तो करेक्ट आंसर रशिया है। Next, which country has collaborated with European Union to promote startups in EV battery recycling? तो ईवी बैटरी रिसाइकलिंग में स्टार्टअप को प्रमोट करने के लिए यूरोपियन यूनियन के साथ किस कंट्री ने कोलैबोरेट किया है? तो आप सोच रहे होंगे इंडिया ही होगा, इंडिया के क्वेश्चन इंडिया का ही उठाएंगे हम, बिल्कुल सही है, इंडिया ही आंसर है इसका। आप देख सकते हो उल्टा भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, इंडिया ने किसके साथ कोलैबोरेट किया, तो आंसर यूरोपियन यूनियन हो सकता है। तो ये ध्यान रखना पड़ेगा क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं। Okay, next question forty third, When does the Central Reserve Police Force CRPF celebrate its Bravery Day? कब सेलिब्रेट करती है सीआरपीएफ अपना ब्रेवरी डे? ऑप्शंस आपके सामने हैं, वो सेलिब्रेट करती है 9th April को। That is option number D correct answer. याद रखिए 9th April को सीआरपीएफ अपना ब्रेवरी डे सेलिब्रेट करती है। Okay, this is very important question, question exam में आ रहा है, मैं स्टार लगा रहा हूँ, ठीक है। इंडिया का पहला private sector built earth observation satellite, private sector ने बिल्डअप किया है, T sat one A, इसको भी लॉन्च किया गया है किस कंपनी द्वारा, मतलब किस कंपनी का सैटेलाइट है, क्वेश्चन पूछा है। इसमें मैं बता दूं उस कंपनी को हेल्प किया है स्पेसएक्स ने और इसको लॉन्च किया गया है यूएसए के फ्लोरिडा से। ओके, और इसका नाम टी से है, टी सैट वन है, तो टी से ही कंपनी होगी। यस, टाटा का है, तो देखिए टाटा बड़ी अच्छी बात है, स्पेसएक्स के साथ कोलैबोरेट करके ये एक्टिविटीज़ कर रहा है। और प्राइवेट, अभी तो हम सुनते रहे सिर्फ इसरो ही स्पेस मिशन भेजता है गवर्नमेंट के, बट अब आप देख सकते हैं प्राइवेट भी जा रहे हैं, इसमें स्पेसएक्स ने हेल्प की है इसकी। स्पेसएक्स के फाउंडर कौन है? एलॉन मस्क, जो अभी इंडिया आने वाले हैं, मोदी जी से मिलने भी वाले हैं, न्यूज़ ये चल रही है। Okay, next forty fifth, in April 2024 which African country issued a new gold backed currency called ZiG? Gold backed currency called ZiG. Z से जिम्बाब्वे, जेड से जिग, याद रखना, करेक्ट आंसर है दैट इज जिम्बाब्वे। ओके, अब आप मुझे बताइए जिम्बाब्वे में at present who is the president of Zimbabwe? ठीक है, जिम्बाब्वे के जो प्रेसिडेंट है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए, देखते हैं कौन कौन बता पाता है, नहीं बता पा रहे हो सर्च करके कमेंट बॉक्स में मेंशन करना। Okay, next, which Indian Navy ship was awarded on the spot unit citation award मिला है उसको, ठीक है, किसने दिया? चीफ ऑफ नेवी स्टाफ ने ये अवार्ड दिया है फॉर एंटी पायरेसी ऑपरेशन। ठीक है, तो किस नेवल शिप को ये अवार्ड दिया गया, एंटी पायरेसी ऑपरेशन के लिए अवार्ड मिला है? ऑप्शंस आपके सामने, मैं सीधे सही आंसर याद करवा रहा हूँ, याद कर लो। आई एन एस श्रद्धा, याद रखिए करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर डी है, आई एन एस श्रद्धा को ये अवार्ड मिला है। ठीक है, और जो हमारे नेवी के चीफ हैं, याद रखिएगा हरि कुमार जी, उन्होंने ये अवार्ड दिया है। Okay, next question, Peter Pellegrini अभी रिसेंटली प्रेसिडेंट बने हैं किस कंट्री के? सीधा क्वेश्चन है, अपॉइंटमेंट्स में रिसेंट क्वेश्चन है, उनकी इमेज मैं आपको दिखा देता हूँ, शायद आप इमेज से पहचान जाए, नहीं पहचान पा रहे हो कोई बात नहीं, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है स्लोवाकिया। स्लोवाकिया आप सबको पता होगा यूरोप की कंट्री है स्लोवाकिया, ओके, जिसके नए प्रेसिडेंट अभी रिसेंटली अपॉइंट हुए हैं, एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए next question, question number 48, who has been awarded honorary fellowship by American Surgical Association in April 2024? This is very important. Surgi-, surgi-, surgical, surgical में, सर्जरी में याद रखिएगा ये अवार्ड बहुत इंपॉर्टेंट कहलाता है। Honorary fellowship by American Surgical Association ने अवार्ड दिया है। किसको ये अवार्ड दिया? उनकी इमेज यहाँ पर बनी हुई है और उनका नाम आप डायरेक्टली याद करो, ऑप्शन नंबर डी रघुराम। ठीक है, डिटेल्स आप चाहो तो पढ़ सकते हो, बट इतना याद रखना अमेरिकन सर्जिकल एसोसिएशन है, ठीक है, जिसने रघुराम को ये अवार्ड दिया गया है, ये हाईएस्ट रिकॉग्निशन है सर्जिकल में, याद रखिएगा कोई फॉरेन कंट्री सर्जी, सर्जिकल में एक अवार्ड देती है तो यही है, और ये रघुराम जी को ये अवार्ड मिला है। ओके, नेक्स्ट है, which country Sittwe port has India gained operational control? India को ऑपरेशनल कंट्रोल मिल गया है सितवे पोर्ट का, और मैंने पूछा इससे ऑफकोर्स इंडिया की मैरीटाइम प्रेजेंस इंक्रीज होगी, तो सितवे पोर्ट किस कंट्री का है? आपने सुना होगा ऐसे ही चाबहार पोर्ट हमको मिला था ईरान का, ऐसे सितवे पोर्ट मिल गया है, तो सितवे पोर्ट कहाँ का है? इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है, दैट इज म्यांमार। आप यहाँ पर डायग्राम देख सकते हैं, Sittwe port, this is important. सरकार की याद रखिए इस एक प्रोजेक्ट है Kaladan multi modal transit transport project, मैंने पढ़ाया भी हुआ है इस प्रोजेक्ट के बारे में, तो याद रखिएगा इसके लिए अब इंडिया को इसका पूरी तरीके से ऑपरेशनल मिल गया। और इंडिया के साइड से याद देखिएगा इंडियन पोर्ट ग्लोबल लिमिटेड जो है वो इसका कंट्रोल उसको मिला है। उसके बाद चाबहार पोर्ट का भी याद रखिएगा कंट्रोल है और अभी सेकेंड कंट्रोल भी इसको इस पोर्ट का मिल गया है। इंडिया की तरफ से देखा है इस कंपनी को सेकेंड कंट्रोल मिला है, पहला चाबहार पोर्ट और दूसरा सितवे पोर्ट जो कि म्यांमार का पोर्ट है। Okay, where will the tri service conference Parivartan Chintan, याद रखिएगा परिवर्तन चिंतन जो है, परिवर्तन याद रखिए परिवर्तन चिंतन जो है ट्राई सर्विस कॉन्फ्रेंस है, तीनों नेवी हो, आर्मी हो, एयरफोर्स हो, तीनों के चीफ भी यहाँ पर आए थे। ओके, ये एक्सरसाइज कहाँ पर, ये जो कॉन्फ्रेंस हुई है वो कहाँ पर हुई है? मुंबई नहीं, इसका correct answer option B that is New Delhi. New Delhi में ये कॉन्फ्रेंस हुई है और देख सकते हैं chief defence staff general Anil Chauhan जो है, याद रखिएगा, उन्होंने भी इसको अटेंड किया था। ओके, चलिए, अच्छा एक चीज़ आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैं लिखा हुआ है, this conference will be the first ever gathering of heads of all three service और जिसको चेयर्ड बाय सीडीएस, मतलब सीडीएस ने चेयर किया और ये तीनों चीफ भी आए थे, तो पहली बार ऐसा हुआ है। तो that is why this conference is important. Okay, next, who received the medal of honour at the consular day 2024 for promoting bilateral relation between Palau and India. ठीक है, सो अब पलाऊ अगर आप देखें तो ये आप देख सकते हैं, आप आइलैंड नेशन ऑस्ट्रेलिया के ऊपर आप दिख रहा होगा, ये पलाऊ है। ठीक है, तो इसके लिए किसको ये अवार्ड दिया गया है बता दूं, चेन्नई में तमिलनाडु के जो गवर्नर हैं रवि जी, उन्होंने ये अवार्ड दिया है। That is not so important question, कहीं आपको मिलेगा नहीं इतना, बट स्टिल मैंने इसको खोज के इस क्वेश्चन को निकाला है और इसका करेक्ट आंसर है नीरज शर्मा। नीरज शर्मा जी को ये अवार्ड मिला है। ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने मेंशन भी किया है, जिनको मेडल ऑफ ऑनर जो अवार्ड दिया है चेन्नई में मिला है और जो गवर्नर हैं तमिलनाडु के, उन्होंने ये अवार्ड जो है उनको प्रोवाइड किया है। ओके, अच्छे रिलेशंस मेंटेन करने के लिए उनको ये अवार्ड मिला है। Okay, in which Indian state Gangaur festival is celebrated? Gangaur festival किस स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? बड़ा इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है ये, जिसको नहीं पता ये राजस्थान का बहुत फेमस फेस्टिवल है। तो correct answer option number A, that is Rajasthan. Okay, next question में आते हैं, question fifty third, which town is famous for its sitar and tanpura craftsmanship? कौन सा टाउन बहुत फेमस है? मैं बता दूं ये टाउन जो है वो फेमस तो है और अभी रिसेंटली इसको जीआई टैग भी मिला है और ये टाउन महाराष्ट्र में सिचुएटेड है। ठीक है, ऑप्शंस आपके सामने हैं। इस टाउन का नाम है ऑप्शन नंबर सी मिराज, याद रखिएगा। तो यहाँ से मिराज, सितार, मिराज, तानपुरा को अभी जीआई टैग भी मिला है जो कि महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं। ओके, और अभी न्यूज़ में भी है। The book name the idea of democracy, the idea of democracy इसके ऑथर कौन है? द आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी के इनके ऑथर जो है याद रखिएगा, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन में डी है, सैम पित्रोडा। याद रखिएगा ये बुक जो है यूएस की और इंडिया की डेमोक्रेसी की बात करती है। करेक्ट आंसर ऑप्शन में D, that is Sam Pitroda. Okay, next question fifty fifth, where was Sagar Kavach exercise organise? अभी रिसेंटली सागर कवच ऑर्गेनाइज की गई, यहाँ पे जितने भी मैरीटाइम की वो भी सिक्योरिटी, चाहे नेवी हो, कोस्ट गार्ड हो, सब मिलके यहाँ पर एक्सरसाइज की गई थी सागर कवच। ये एक्सरसाइज कहाँ हुई है? ये एक्सरसाइज हुई है लक्षद्वीप में। लक्षद्वीप आपको पता है बहुत न्यूज़ में भी है, है ना, मोदी जी यहाँ पर गए थे तो लक्षद्वीप में ये एक्सरसाइज हुई है, दो दिन की एक्सरसाइज थी, ये आपको याद रखना है। ठीक है, और सारी मैरीटाइम सिक्योरिटी एजेंसी जैसे navy, coastal guard, marine police, fishery, custom, सब यहाँ पर पार्टिसिपेट किया है। Okay, 56, On which date World Health Day celebrated? World Health Day हम कब सेलिब्रेट करते हैं? अभी मैंने बताया, इसकी थीम भी बताई थी आपको। Yes, the correct answer is th April. और क्यों सेलिब्रेट करते हैं th April को? क्योंकि th April को ही वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन स्टैब्लिश हुई थी। आप मुझे बताइए W H O th April year, आप मुझे बताइए किस ईयर में स्टैब्लिश हुई थी? 1948, 49, कौन से ईयर में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन स्टैब्लिश हुई थी? डेट मैंने बता दी, that is th April. Okay, next, where was India's coast guard aquatic centre inaugurated by director general Rakesh Pal? तो कोस्ट गार्ड के डायरेक्टर जनरल राकेश पाल, उन्होंने इनॉग्रेट किया है Indian coast guard aquatic centre. कहाँ पे इनॉग्रेट किया है? मैं बता दूं, रामेश्वरम के पास वो जगह बड़ा क्लोज है, नियर रामेश्वरम, और इसका करेक्ट आंसर है दैट इज तमिलनाडु। तो तमिलनाडु में इनॉग्रेट किया, और यही पूछ सकते हैं आपसे कोस्ट गार्ड के डायरेक्टर जनरल कौन है, तो याद रखिएगा राकेश पाल जी हैं। Okay, next question 58, who has been appointed as chairman of National Cooperative Dairy Federation of India Limited? Direct factual question है, ये उनकी इमेज बनी हुई है और इसको डायरेक्ट याद कर लेना। करेक्ट आंसर ऑप्शन में D, that is Manish Shah. Okay, तो सॉरी मिनीश शाह जो हैं वो अपॉइंट हुए हैं N D, N C D F I के चेयरमैन। ओके, और फिफ्टी नाइन्थ क्वेश्चन याद रखिएगा, सन्नति बुद्धिस्ट साइट, याद रखिएगा सन्नति बुद्धिस्ट साइट अभी रिसेंटली न्यूज़ में आई है। Recently news located in which state, किस स्टेट में ये बुद्धिस्ट साइट जो है वो, अ, न्यूज़ में आई है, ठीक है। ऑफ कोर्स यहाँ पर, अ, एक्सकेवेशंस होते रहते हैं, उसकी वजह से बुद्धिस्ट साइट न्यूज़ में आई है। वैसे इसको भुला दिया गया था, बट अभी मैं बता दूँ ये भीमा रिवर जो है ना उसी के बैंक में बुद्धिस्ट साइट बनी हुई है, ठीक है। और इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन है डी कर्नाटका, ठीक है। अब इस पर इसको रीडेवलप किया जा रहा है, बहुत पहले से इस पर प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। अभी लोकसभा इलेक्शन आ गए तो अभी प्रोजेक्ट को रोक दिया गया, बट लोकसभा इलेक्शन के बाद फिर से इस प्रोजेक्ट को स्टार्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट साइट है, मैंने बताया भीमा रिवर के बैंक पर सिचुएटेड है। भीमा रिवर आप मुझे बताइए ये किस रिवर की ट्रिब्यूटरी है, कृष्णा या कावेरी, ठीक है। ऑप्शंस दे रहा हूं मैं आपको, कृष्णा या कावेरी किसकी भीमा रिवर जो है ट्रिब्यूटरी है, जहां पर ये एंशिएंट बुद्धिस्ट साइट जो है लोकेटेड है। ओके, तो last question, recently in which state the 5200 year old Harappa settlement is discovered. अभी रिसेंटली ये हड़प्पा सेटलमेंट डिस्कवर्ड हुई है, मैंने पूछा कहाँ पर हुई है, आप देख सकते हैं यहाँ पर एक्सकेवेशन हुआ है। ओके, और इसलिए हुआ है गुजरात में। कहाँ पर? गुजरात में, गुजरात के कच्छ डिस्ट्रिक्ट में, याद रखिएगा वहाँ पर ये एक्सकेवेशन हुआ। किस जगह पे बता देता हूँ, दैट इज पदता बेट जगह है, near Kutch district, Kutch, Kutch district पे सिचुएटेड है गुजरात में, जहाँ पर ये बहुत सारे इंस्टीट्यूशन से मिलकर आर्कियोलॉजिकल यहाँ पर स्टडी की और खुदाई हुई, जिससे ये चीज़ें देखने को मिली हैं। ओके, तो यहाँ पर मैंने गुजरात इसका करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर वीकली जितने क्वेश्चंस थे मैंने देखो सारे कवर कर दिए हैं, ठीक है। अगर आपने डेली अगर आप भूल गए होगे तो ये वीकली कर लिया होगा तो सारी चीज़ें कवर हो जाती हैं। बट मेरा मानना है कि जो लोग डेली देखते हैं ना क्वेश्चंस को, मेरे डेली क्वेश्चंस कवर करते हैं, तो ये उनको रिवीजन में हेल्प करता है, क्योंकि आप देखते हैं डेली में बहुत कुछ बताता हूँ मैं, बैकवर्ड फॉरवर्ड लिंकेज भी बताता हूँ। तो डेली क्वेश्चंस करते हो तो वहाँ पर आपको और भी चीज़ सीखने को मिलती है, और फिर यहाँ पर आकर वीकली कर लो तो रिवीजन हो जाता है आपका। इसलिए मैं कहता हूँ दिन में एटलीस्ट आपको आधा घंटा अपना देना चाहिए Current Affairs के लिए, जिससे आपकी चीज़ अपडेट हो जाए। और आधा घंटा आप मेरे चैनल में दो या लेक्चर्स को देख के दो तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। ओके, तो ये थे पूरे वीक के 60 क्वेश्चंस जो मेरे अकॉर्डिंग एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट थे। आप देखिए अगर आप डेली सॉल्व करेंगे तो आपको एग्जाम में कितनी सारी चीज़ें एग्जाम में देखने को आपको मिलेगी। ओके, अगर आपको लेक्चर पसंद आया हो, आपको हेल्प हो रही हो, आप हमें कुछ हेल्प करना चाहते हैं तो ये हमारा क्यूआर कोड है, फ़ोनपे, पेटीएम, गूगल पे नंबर भी मेंशन है। If you want to donate to us आप डोनेट कर सकते हैं just for the growth of the channel. अगर आप नहीं करना चाहते, यू आर नॉट केपेबल, कोई बात नहीं, आप वीडियो को लाइक करिए, वीडियो को शेयर करिए, उससे भी हमें हेल्प होती है। ठीक है, तो ये चीज़ आप कर सकते हैं। प्लस आप कहेंगे सर इसकी पीडीएफ कहाँ मिलेगी, तो उसके लिए मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, मेरा एक ग्रुप है, याद रखिएगा, आप उसमें व्हाट्सएप करिए, वहाँ पर आपको इसके सारे मेरे जितने भी लेक्चर्स हैं, पुराने लेक्चर्स भी हैं, फ्यूचर के भी जो आएंगे और अभी के भी जितने भी स्टैटिक जीके या Current Affairs के जो भी चीज़ें हैं वो सारी एक जगह मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। एक मिनिमम कॉस्ट में आपको हर चीज़ें मिल जाएंगी, तो आप रिवीजन में भी हेल्प कर सकते हो। प्लस प्रिंटेबल फॉर्मेट में आपको Current Affairs भी प्रोवाइड कर दूंगा, आप आराम से उसको प्रिंट आउट भी करा सकते हो। ठीक है, तो सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी, आप व्हाट्सएप कर देना। ठीक है, बाकी आपको याद देखिए अच्छे व्यूज़ आते हैं तो मैं चीज़ों को टेलीग्राम में भी डालता हूँ, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, लिंक जिसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, तो टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन कर लेना। ओके, अब आप सोचोगे सर ये हमने Current Affairs का वीकली कर लिया, आप ऐसे ही वीकली कराते रहिए, हमारा रिवीजन होता रहता है, but what about the subjects, polity, history, geography, economics, इन सब सब्जेक्ट्स का क्या करें? अभी भी हमको हॉन्ट करते हैं, अभी भी हमने इसको पढ़ा नहीं है, अभी टाइम कम बचा हुआ है तो क्या करें? तो टाइम कम बचा है तो आप नोट्स से पढ़ सकते हो, रिवीजन करके चले जाओ, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट सिर्फ इसमें मेंशन है। ठीक है, ये मेरे हैंड रिटन नोट्स हैं, इसे आप देख सकते हैं, मॉडर्न हिस्ट्री है ये, ठीक है, आप यहाँ देख सकते हैं आर्ट एंड कल्चर है, ठीक है, इंडियन पॉलिटी है, ये सारी बुकलेट्स जो हैं आप इनको ऑर्डर कर सकते हो। आपके पास टाइम और कम है तो आप सॉफ्ट कॉपी ऑर्डर कर सकते हो। अगर आपके पास पैसे का इशू है आप सॉफ्ट कॉपी ऑर्डर करके इसका प्रिंट आउट करा के आप पढ़ सकते हो। ठीक है, आप डाउनलोड कर लोगे, प्रिंट आउट करा के पढ़ सकते हो। तो याद रखिएगा इसमें सारी चीज़ें पॉइंट में लिखी हुई है, क्विक रिवीजन में आपको ये नोट्स हेल्प कर जाएंगे। कम टाइम है तो आप इसको फॉलो कर सकते हैं। डिटेल नोट्स भी चाहिए वो भी अवेलेबल है, सब कुछ अवेलेबल है। करना क्या है, मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया है, कॉन्टैक्ट नंबर दिया, व्हाट्सएप करो, कॉल करो, मैसेज करो, आपको तुरंत रिप्लाई मिलेगा, आप कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, आप चाहते हो सर व्हाट्सएप पे नहीं करना, कोई और कोई सोर्स है तो बिल्कुल एप्लीकेशन है जिसका नाम है देवाशीष क्लासेस, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप ऐप डाउनलोड कर सकते हो, वहाँ से भी याद रखिएगा आपको क्लासेस अवेलेबल हो जाएंगी और नोट्स भी मिल जाएंगे। आप एक बार ऐप तो डाउनलोड करो, देवाशीष क्लासेस, प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हो। प्लस आपको वहाँ मेरी सारी क्लासेस भी अवेलेबल होंगी जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। कोई डाउट क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम आपके कमेंट्स को भी रीड करते हैं। और कोई कॉल हो तो आप डायरेक्टली कॉल भी कर सकते हैं, मुझे व्हाट्सएप कर दो कोई भी डाउट क्वेरी हो तो। ओके, यूपीएससी या स्टेट सर्विसेज की प्रिपरेशन करो, अदर एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, क्या ये Current Affairs सफिशिएंट है? बिल्कुल सफिशिएंट है, हर पॉइंट्स को मैं कवर करता हूँ, है ना। यूपीएससी की प्रिपरेशन करो, pre mains, answer writing, notes सबकी जरूरत पड़ेगी आपको। उसके लिए एक पूरा एक प्लानिंग है मेरे पास, मेरे पूरे कोर्सेज हैं जो कि लिंक जिसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से आप उन कोर्सेज को देख सकते हो। प्लस अगर आपको इंक्वायरी लेके करना हो तो मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, आप कॉन्टैक्ट करिए, मैं आपको इंक्वायरी दूंगा, हमारी टीम आपको कॉल करेगी, आपको सब चीज़ समझाई जाएंगी और फिर आप कोर्सेज को एनरोल कर सकते हो। ठीक है, और डायरेक्टली एनरोल करना है तो आप तुरंत एप्लीकेशन में जाके एनरोल कर सकते हो। ओके, अगर आपको लेक्चर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। ये वीकली Current Affairs ऐसी ही चलती रहे तो इसके लिए वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताएं आज आपको लेक्चर कैसा लगा। ओके, मैं आपके कमेंट्स को रीड करता हूं और वीडियो को प्लीज़, आप लोग बहुत सारे बच्चे हैं, अलग-अलग जगहों से हैं, अलग-अलग स्टेट से हैं, तो अपने अपने स्टेट में ग्रुप्स में इन वीडियो को ज़रूर शेयर करें जहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ों का बढ़ सके, याद रखिए। और अगर हमारे लेक्चर्स बढ़ते रहेंगे तो आपको ऐसी फ्री चीज़ें मैं प्रोवाइड करता रहूँगा, आपको इसकी पीडीएफ भी मिलती रहेगी जो टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी। तो प्लीज़ आप इस चीज़ को शेयर ज़रूर करें, क्योंकि जितना आप शेयर करोगे उतनी मैं आपकी केयर करूँगा। तो प्लीज़ शेयर आप वीडियो। फर्स्ट टाइम चैनल में आओ, विजिट कर लो चैनल, टोटली अपडेटेड रहता है, हर चीज़ें हम यहाँ पर प्रोवाइड करते हैं। ओके, कोई डाउट क्वेरी है कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट बॉक्स कमेंट करिए, हम आपके कमेंट्स का इंतजार करेंगे। थैंक यू एवरीवन, जय हिंद, जय भारत।